किसान भाईयो एक बार फिर आपका स्वागत है ब्राइट फार्मिंग चैनल में आज के वीडियो में हम मुंगफली की फसल में सुंडी के दवारा पत्तों को नुकसान पहुंचने के बारे में जानेंगे तो यह जानते हैं इस सुंडी के बारे में विस्तार से उससे पहले अगर आपने ब्राइट फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब वे बेल आइकोन पर कलिक करें किसान भाईयो मुंगफली की फसल अब वरदी और फूलाने स्टार्ट हो चुके हैं लेकिन सुंडी के दवारा मुंगफली के पत्तों को खाकर पोदे को नुकसान पहुंचा रही है किसान भाईयो यह सुंडी मुंगफली की फसल में रात को पोदे की पतियां खाती है वे दिन में यह वपस भूमी में या गिरे हुए पतों में के निचे चली जाती है यह सुन्डी पतियों के साथ फूलों को भी खाना स्टार्ट कर देती है जिससे फ़सल को नुकसान पहुंचता है यह सुन्डी मुंगफली की फसल को अगस्त स्तंबर के महिने में अधिक नुक्सान पहुंचाती है इस सुन्डी को जेविक विदी द्वारा नियंतरित करने के लिए नीम का तेल 40 एमल परती 10 लिटर पानी में मिलाकर शिरकाव करना चाहिए रसाइने के विदी द्वारा नियंतरित करने के लिए मेथो माईल 50% WP 12.5 ग्राम परती 10 लिटर पानी का शिरकाव करना चाहिए इस सप्रे का प्रियोग करने पर जैसे ही सुन्डी पत्ते को खाएगी तो यह द्वाई उसकी पाचन शक्ती को नुकसान पहुंचाती है जिससे सुन्डी की मरत्य हो जाती है इसके अलावा किसान भाईयो सुन्डी को कंट्रोल करने के लिए कारबेरी 900 ग्राम परती 100 लिटर पानी की दर से गोल बनाकर शिरकाव करना चाहिए तो किसान भाईयो मेरे द्वारा बताएगे किसी एक कीट नाश्च का प्रियोग करके आप अपनी मुंगफली की फसल में सुन्डी को नियंत्रित कर सकते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी और फसलों में रोग कीट वे अन्य किसी समस्या के निवारन के लिए कुमेंट करें वे वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब अब शेय करें धन्यवाद जैजवान जैकिसान